Hello everyone, you are welcome to class. और आज हम बात करने वाले हैं विश्व की कुछ प्रमुख झीलों के बारे में। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और पिक्चराइजेशन कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों की कैस्पियन सागर है। और जब हम सागर की बात करते हैं तो जो बड़ी झीलें हैं उन्हें भी आ, सागर के नाम से बोला जाता है या कैस्पियन सी उनको बोला जाता है, लेकिन वो होती झील है। अब यहाँ पे आप लोगों की सुपीरियर झील, कैस्पियन हो गया, अरल सागर हो गया या झील है ये भी, और विक्टोरिया झील हो गई आपकी, बालखश झील हो गई, ये आपकी इंपॉर्टेंट है। ग्रेट बियर हो गई और रेनडियर हो गया, मिशिगन और इसके अलावा यूरन, ये इतनी जो झील है आप लोगों की वो आपकी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक झील रह गई जो सबसे गहरी है, वो है आप लोगों की बैकाल झील। इसके अलावा बाकी आप लोगों को याद करने की जो ज़रूर ज़रूरत पड़ेगी वो पड़ेगी आप लोगों को टिटिकाका। टिटिकाका क्यों याद करने की ज़रूरत है, हम इनको एक एक करके इनके बारे में फिर से पढ़ेंगे, लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो बैकाल झील है, बैकाल झील क्या है आप लोगों की सबसे गहरी झील है। टिटिकाका आपकी हाइट पर सबसे मीन सबसे हाइट पर इस्टेब्लिश जो झील है, लेक है, वो है आप लोगों की, ठीक है। तो ये गहरी आप लोगों की, और ये क्या है आप लोगों की सबसे ऊंची झील है। इसके अलावा आप लोगों को याद रखना है जो आप लोगों का कैस्पियन सागर है, तो कैस्पियन सागर आपकी सबसे बड़ी है, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। और हम लोगों ने देखा बैकाल क्या है, सबसे गहरी है, टिटिकाका सबसे ऊंची है, और कैस्पियन क्या है, सबसे बड़ी झील है। अरल सागर, अब इसे देख लेते हैं। तो अरल सागर जो है वो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमा बनाती है। तो इसके लिए आपको फैक्ट याद रखना है कि ये कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमा बनाती हैं। तो यहाँ से आप लोगों का फिर से देख लेते हैं, बैकाल क्या है, सबसे गहरी है, कैस्पियन क्या है आप लोगों की आ, सबसे बड़ी झील है, टिटिकाका सबसे हाइट पे है और जहाँ पे आप नाव भी चला सकते हैं, मीन्स उसे कहा जाता है नौकागम्य। तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे कि आ, सारी चीज़ों को वन बाय वन फिर से देखेंगे और डिटेल में। लेकिन आप जब इसे प्रैक्टिस करेंगे तो आप यहीं पर प्रैक्टिस करेंगे, पूरी जो प्रैक्टिस होगी वो यहीं पर आप लोगों को करनी है। बाकी डिटेल्स हम एक एक बार आ, सारी जितनी डिटेल्स हैं उन्हें देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों का अरल सागर, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमा बनाती है और इसमें अमू दरिया और सर दरिया नदियाँ गिरती हैं। विक्टोरिया झील, विक्टोरिया झील युगांडा, तंजानिया और केनिया की सीमा बनाती है। तो विक्टोरिया झील किस किस की सीमा बना रही है? युगांडा की, तंजानिया की और केनिया की। न्यासा और मलावी झील तंजानिया, मलावी व मोजाम्बिक की सीमा बनाती है। तो ऊपर आप लोग इन्हें देख सकते हैं। और जो टांगानिका जायरे है, टांगानिका है, ये जायरे तंजानिया और जाम्बिया की सीमा बनाती है। लेकिन आप लोगों को इतना याद करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को सिर्फ विक्टोरिया झील याद रखना है और अरल सागर आप लोगों को ध्यान रखना है।
उसके अलावा जो है कनाडा की जितनी भी झीलें हैं उनको आप लोग ऊपर पिक्चर में देख लिया होगा आप लोगों ने। ग्रेट स्लेव हो गया, ग्रेट बियर हो गया, रेनडियर हो गया, विनिपेग और अथावस्का, ये सारी झील कहाँ है? कनाडा में है। और जो अथावस्का झील है इसके निकट ही यूरेनियम सिटी है। उत्तरी अमेरिका के जो महान झील प्रदेश के अंतर्गत पांच झीलें हैं उनमें से है आप लोगों को ये सुपीरियर, यूरन, मिशिगन, ऑन्टेरियो और इरी। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है ये सारी चीज़ें कि कौन सी कहाँ कहाँ पर हैं। तो एक बार अगर आप यहाँ पर पिक्चर में देखेंगे तो हाँ आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी चीज़ें कि कौन कौन सी कहाँ पर हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने जो बनाया है यहाँ पे पिक्चराइजेशन किया है कि आपका ग्रेट स्लेव हो गया, ग्रेट बियर हो गया, रेनडियर हो गया, ये सब किस्में हैं आप लोगों के कनाडा में है। जबकि उत्तरी अमेरिका के आप लोग देखेंगे तो ये सारी सुपीरियर हो गया, यूरेन हो गया, मिशिगन हो गया, विनिपेग हो गया, ऑन्टारियो हो गया, ईरी हो गया, ये सभी किस्में हैं उत्तरी अमेरिका में हैं। इसके अलावा आप लोगों को याद रखना है लोपोनोर झील ये चीन में है, ये चीन का आणविक परीक्षण संस्थान भी यहाँ पर है। तो ये छोटी छोटी डिटेल्स हैं और आप लोगों को पिक्चर इसे पिक्चराइजेशन करके ही इसे देखना है। एक बार अगर आप लोगों को ये याद हो जाती हैं तो आप लोग एक पूरा मैप मान लीजिए, यहाँ से यहाँ तक इसे पूरा वर्ल्ड का मैप मान लीजिए और फिर प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। यहाँ पे आप लोगों की सुपीरियर झील है, यहाँ पे आप लोगों की कैस्पियन झील है, ठीक है। कैस्पियन झील के थोड़ा सा और आगे चलेंगे तो अरल झील आप लोगों को मिलेगी। अरल झील के ठीक नीचे आप लोगों की विक्टोरिया है। इस तरह से आप लोग प्रैक्टिस करेंगे इसको। विक्टोरिया के ठीक थोड़ा सा इधर को चलेंगे तो यहाँ पे आपको टिटिकाका झील मिलेगी, तो ये टी है आप लोगों का। ये प्रैक्टिस करने का आप लोगों का तरीका है। अगर हम यहाँ पे कनाडा की जो झील बात करें तो थ्री यहाँ पे आप लोगों को इस तरह से थ्री डॉट बना लीजिए आप और यहाँ पे कर दीजिए कि रेनडियर हो गया और ग्रेट बियर हो गया, ठीक है। तो ग्रेट बियर जी से आप लोग कर दीजिए जी बी, ठीक है। रेनडियर आर कर दीजिए। उसके ऊपर आप देखेंगे तो Saint Great Slave, Great Slave G S G B R, इस तरह से आप लोगों को शॉर्टकट भी याद हो जाएंगे कि कौन कौन से कहाँ पर हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो मिशिगन आप लोगों का है, मिशिगन के बगल में आप लोगों की ह्यूरॉन है और ह्यूरॉन के साथ में ऊपर आप लोग देख ही रहे हैं कि सुपीरियर है और यहाँ पे आप लोगों की विनिपेग है। विनिपेग के बगल में आप लोगों की ईरी है, तो आई से कर दीजिए। और ये जो है आप लोगों की, ठीक है, ह्यूरॉन हो गया, मिशिगन हो गया, ईरी हो गया, विनिपेग हो गया और सुपीरियर हो गया। तो ये पांचों को आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे कि ये कहाँ पे आप लोगों की उत्तरी अमेरिका में है। तो ये तो हो गया आपके उत्तरी अमेरिका में। ये जो तीन नीचे की हो गई, ये हो गई आप लोगों की कनाडा में। उसके अलावा आप लोगों को पता है कि जो कैस्पियन है वो सबसे बड़ी झील हो गई आप लोगों की, और ये आपका अरल हो गया।
अरल सागर हो गया। और इसके अलावा आप लोगों को पता है कि ये विक्टोरियन है, सॉरी विक्टोरिया हो गया। और नीचे विक्टोरिया के बगल में आप लोग बालखश याद रख सकते हैं। तो देखिए ये ए हो गया, ये बी हो गया आप लोगों का, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। ये टिटिकाका हो गया। तो ये मैं तरीका आप लोगों को बता रहा हूँ कि आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है। और जब आप एक बार इसे कर लेते हैं और एक फिक्स हो जाता है दिमाग में, तो डेफिनेटली क्या होगा कि आप लोगों को जब एग्जाम में ये सारी चीज़ें आएंगी तो क्लियरली आप लोगों को फैक्ट याद चल याद हो जाएंगी कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ हैं, ठीक है। तो आ, इसके अलावा आप देखेंगे कि जो विक्टोरिया झील है ये युगांडा, तंजानिया और केनिया की सीमा बनाती है। तो वी पे आप लोग क्या कर दीजिए, यू, ठीक है। तो वी के साथ में क्या हो रहा है, you, Victoria और युगांडा, ठीक है। उसके बाद U T K, U T K, ठीक है, इस तरह से कर लीजिए इसको। अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि प्रैक्टिस कैसे करनी है इसको, ठीक है। और आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें याद भी हो गई होंगी, फैक्ट भी आप लोगों को याद हो गए होंगे। तो इसमें मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ कि जो बैकॉल है, बैकॉल कहाँ पे है, रूस में है। आ, और बैकॉल के बारे में मैंने कल आप लोगों को एक फैक्ट भी बताया था, कल वाली वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा। तो इसे आप लोग लिखेंगे कमेंट बॉक्स में अगर आप लोगों को याद है। बैकॉल जो है विश्व की सबसे गहरी झील है। ओनेगा व लाडोसा रूस की अन्य महत्वपूर्ण झीलें हैं, लेकिन आप लोगों को सिर्फ बैकॉल झील याद रखनी है। लेक आयर ऑस्ट्रेलिया की और lake Chad, Chad Cameroon, Nigeria और नाइजीरिया की महत्वपूर्ण झीलें हैं। तो नाइजीरिया व नाइजर की कौन सी, कैमरून या लेक चाड, ये चाड की मीन्स जो कंट्री है चाड वहाँ की है। उसके अलावा है आप लोगों का ओनकाल, ओनकाल कहाँ की है आप लोगों की, आ, युगांडा की है। ये ओनकाल है आप लोगों की युगांडा की। और हाई स्वान ये मिस्र की है। और हाई स्वान और ओनकाल ये दोनों के दोनों मानव निर्मित झीलें हैं। तो ये पूछा जा सकता है कि मानव निर्मित जो झीलें हैं ओनकाल और हाई स्वान, ठीक है, मिस्र में, तो ये कौन सी आ, ये क्या स्पेसिफिक है, तो ये मानव निर्मित है, मीन्स इंसान ने इनको बनाया है। तिब्बत के पठार में स्थित जो ठिसो सिकरू है वो विश्व की सबसे ऊंची झील है। और पेरू व बोलीविया की सीमा पर स्थित टिटिकाका झील विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील है, मीन्स जहाँ पे कि नाव चलाई जा सकती है टिटिकाका में। भारत की सबसे ऊंची झील जो है वो देवताल है और ये हम उत्तराखंड के उसमें भी पढ़ चुके हैं, ये उत्तराखंड में है। और जो गढ़वाल में हिमालय पर सत्रह हज़ार सात सौ पैंतालीस फीट की ऊंचाई पर है। मृत सागर या डेड सी जिसे कहा जाता है वो सबसे नीची झील है, ठीक है। सबसे ऊंची जो थी वो ठिसो सिकरो है। और नौकागम्य की बात करें तो वो टिटिकाका झील है। और इसकी तली जो है वो मीन्स जो बेस है इसका वो 2500 फीट नीचे है। तुर्की के वान झील में सर्वाधिक लवणता, जो तुर्की में वान झील है वो सबसे ज़्यादा क्या है, लवणता वाली है, मीन्स इसमें सॉल्टी हम इसे बोल सकते हैं।
और इसके बाद जॉर्डन का जो मृत सागर है वो टू थर्टी एट परसेंट है और इसमें ग्रेट सॉल्ट लेक जो है वो टू ट्वेंटी है। तो इसमें सिर्फ आप लोगों को याद ये रखना है कि जो वान झील है वो तुर्की में है और ये सबसे ज़्यादा लवणता वाली है। कैस्पियन सागर जो है वो विश्व की सबसे बड़ी झील है, ये आप लोगों को याद रखनी है। और दूसरी चीज़, एक चीज़ और पूछा जाता है कि यूराल व भाग में इसका यूराल है, वह वोल्गा जैसी नदी इसमें गिरती है। किसमें? कैस्पियन सागर में। ये खारे पानी की है, सॉल्ट वाटर है इसका, कैस्पियन सागर का। ये सबसे बड़ी झील है आप लोगों की। तो जो मोस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट झीलें हैं वो हम कर चुके हैं और मैंने आप लोगों को बता दिया कि आपको प्रैक्टिस भी कैसे करनी है। आप एक ब्लैंक पीस लीजिए, थोड़ी देर ये इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए और फिर उसे प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।